दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की मां हीराबेन नहीं रही। PM modi ने आज सुबह साढ़े नौ बजे अपनी माताजी को पंचतत्व में विलीन किया और फिर अपने रोज की तरह काम, जो तय कार्यक्रम थे, सरकारी कार्यक्रम, उनमें लग गए। जाहिर है, एक बेटे का फर्ज निभाने के बाद पीएम का तुरंत काम पर लौटना आसान नहीं होगा। ईश्वर इस मुश्किल वक्त में उन्हें हिम्मत दे। modi जी की मां को हमारी भावभीनी श्रद्धांजलि। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से कोलकाता में Vande Bharat Express ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर उसे देश को समर्पित किया। ये Vande Bharat ट्रेन 1 जनवरी से बंगाल के हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी रूट तक सफर करेगी। इस program में वैसे पीएम को खुद आना था, लेकिन क्योंकि वो गुजरात में थे, अचानक उन्हें जाना पड़ा, इसीलिए वो आ नहीं पाए। इसके लिए उन्होंने माफ़ी भी मांगी और लोगों से कहा कि निजी कारणों की वजह से मैं नहीं आ पाया, और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से वो इस कार्यक्रम में जुड़े। लेकिन इस बीच इस कार्यक्रम में कुछ ऐसा हुआ जिसकी उम्मीद नहीं थी। दोस्तों, ये Vande Bharat Express बंगाल के लिए बहुत बड़ा तोहफा है। तो जाहिर है कार्यक्रम के मंच में तमाम माननीयों के साथ वहां की सीएम mamata banerjee को तो होना ही चाहिए था, प्रोटोकॉल तो यही कहता है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। देखिए, मंच में केवल एक mamata banerjee की ही कुर्सी खाली है और सीएम खुद मंच से नीचे ऑडियंस के बीच बैठी हुई हैं। दोस्तों, इसके पीछे वजह ये बताई जा रही है कि mamata banerjee के आते ही जो वहां पे बीजेपी कार्यकर्ता मौजूद थे, उन्होंने mamata banerjee को चिढ़ाने के लिए जय श्री राम के नारे लगाने शुरू कर दिए। और ये कोई पहली बार नहीं हुआ है, याद कीजिए बंगाल चुनाव के वक्त भी यही हुआ था। दोस्तों, ये किसी पार्टी का कार्यक्रम नहीं था, ये एक सरकारी कार्यक्रम था जिसमें देश के प्रधानमंत्री से लेकर देश के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, प्रदेश के मुख्यमंत्री, बीजेपी और तृणमूल दोनों के सांसद और तमाम अधिकारी मौजूद थे। तो एक सरकारी कार्यक्रम था, कोई राजनीतिक रैली नहीं थी, चुनावी रैली नहीं थी, ऐसा कोई कार्यक्रम भी नहीं था। तो फिर सरकारी कार्यक्रम में बीजेपी कार्यकर्ताओं के जय श्री राम के नारों का क्या मतलब था?
सोचिए कि कल को किसी सरकारी कार्यक्रम में अगर अल्लाह अकबर के नारे लग गए तो क्या वो सही होगा? किसी सरकारी कार्यक्रम में इन धार्मिक नारों का मतलब ही क्या है?
दोस्तों, उससे भी ज्यादा जरूरी, जब खुद देश के प्रधानमंत्री के लिए आज का दिन भावनात्मक तौर पर इतना मुश्किल है, तो हाँ, क्या आज के दिन ऐसे किसी नारे से बचा नहीं जा सकता था? बस एक सरकारी कार्यक्रम को सरकारी कार्यक्रम की तरह नहीं रखा जा सकता। एक सरकारी कार्यक्रम में प्रदेश के मुख्यमंत्री का मंच में खाली कुर्सी छोड़कर नीचे बैठना क्या अब अच्छा लग रहा है, शोभा दे रहा है? जाहिर है बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने यह सब कुछ mamata banerjee को चिढ़ाने के लिए किया और वो चिढ़ी भी, जैसा कि बंगाल चुनाव के वक्त हुआ था। लेकिन इस खबर का ना एक और पहलू है, और वो ये कि ये जो तरीका है mamata banerjee का, क्या इससे वो बीजेपी से राजनीतिक लड़ाई जीतेंगी? दोस्तों, भगवान राम किसी एक पार्टी के तो है नहीं, वो तो सबके हैं ना। तो फिर अगर बीजेपी के कार्यकर्ता जय श्री राम बोलकर mamata banerjee को चिढ़ा रहे हैं, तो वो चिढ़ने की बजाय इसका जवाब अपनी तरह से क्यों नहीं दे सकती, जैसे राहुल गांधी ने कुछ दिन पहले दिया था। जय श्री राम के नारे के जवाब में राहुल गांधी ने कहा था जय सिया राम।
जय सिया राम, जय
दोस्तों, ये एक सच है कि हमारी परंपरा में जय सिया राम या राम राम इस तरह के नारे ही लगाए जाते हैं। हमारी परंपरा है। जय श्री राम तो मंदिर आंदोलन के वक्त एक नारा निकाला गया था, एक राजनीतिक नारा था, लेकिन ये भी सच है कि अब जय श्री राम इस नारे की एक्सेप्टेबिलिटी राजनीतिक के अलावा सामाजिक तौर पर भी हो चुकी है। मंदिरों में भी लगते हैं अब ये नारे। तो क्या ऐसे किसी नारे से चिढ़कर खुद mamata banerjee लोगों के बीच सही संदेश दे रही हैं? दोस्तों, एक सरकारी कार्यक्रम में लगे जय श्री राम के नारों को आप कैसे देखते हैं? comment बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें, चैनल को ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें और अब यूट्यूब ने हमें थैंक्स का ऑप्शन दे दिया है जिसके जरिए आप हमारे फ्री जर्नलिज्म को सपोर्ट कर सकते हैं।